सावनेर तहसील के ताज आनंद आश्रम सावंगी के सूफी संत भैया जी महाराज के ज्येष्ठ सुपुत्र दामोदर उपाख्य बाबा साहेब बुधोलिया का 14 नवंबर 2022 को दोपहर दो बजे अल्प बीमारी से अचानक निधन हो गया। सूफी संत भैया जी महाराज उपाख्य दाजी के पावन सानिध्य से पुलकित ताज आनंद आश्रम सावंगी के मुख्य व्यवस्थापक और परम पूज्य दाजी द्वारा रचित प्रार्थना स्रोत से प्रेरित होकर युवा अवस्था से ही उनका रुझान अध्यात्म की ओर बढ़ने लगा। व बाबा साहेब बुधोलिया ने अपना सारा जीवन दीन दुखियों के लिए समर्पित कर तीर्थ स्थल ताज आश्रम सावंगी को एक नए आयाम तक पहुंचाया। बाबा साहेब के आकस्मिक निधन से उनके देश भर में फैले अनुयायियों में गहरे शोक की लहर फैल उनके अंतिम दर्शन हेतु अनुयायियों का तांता लगने लगा। अठहत्तर वर्षीय स्वर्गीय दामोदर उपाख्य बाबा साहेब बुधोलिया के पार्थिव पर 15 नवंबर 2022 को उनके नाती द्वारा मुखाग्नि देकर अंतिम संस्कार संपन्न हुआ। इस अवसर पर देश के कोने कोने से पधारे उनके हजारों अनुयायियों ने स्वर्गीय बाबा साहेब के पार्थिव के दर्शन कर नम आंखों से अंतिम विदाई दी। इस अवसर पर हबब लक्ष्मण दास काले महाराज, हबब एकनाथ गोलकर महाराज, सचिन काले महाराज, भुसारी महाराज सहित आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े अनेक मान्यवर प्रमुखता से उपस्थित थे। वहीं सच्चिदानंद महाराज भजन मंडल सोनसर सहित क्षेत्र के अनेक भजन मंडलों की उपस्थितियों में बाबा साहेब बुधोलिया की अंतिम यात्रा उनके निवास स्थान से ताज आश्रम सावंगी में पहुंचकर उनके पार्थिव को अनुयायियों और अंतिम यात्रा में पधारे शोकाकुल परिवार के दर्शनार्थ रखा गया, जहां हजारों अनुयायियों ने अपने लाडले बाबा साहेब बुधोलिया के अंतिम दर्शन किए। सावनेर से INBCN news के लिए किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।